दोस्तों, आज मैं अपने पति की डिमांड पे बनाने वाली हूँ दाल की पूड़ी और टमाटर की चटनी, जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है और जिसे बिहारी झारखंड में काफ़ी लोग खाते हैं। यहाँ देखिए, मैंने चना दाल को सोख करके तीन से चार घंटे रखा था और अब हम इसे मतलब भिगो के रखा था और अब हम इसे कुकर में ऐड कर देते हैं। कुकर में डाल के थोड़ा सा हल्दी डाल देंगे, थोड़ा सा नमक डाल देंगे और उसके बाद हम पानी ऐड कर देंगे और तीन से चार सीटी तक हम इसे पकाएँगे। और गैस का आँच हम मीडियम रखेंगे ताकि ये जल ना जाए और अच्छे से पक भी जाए हमारा चना दाल। तो ये देखिए तीन से चार सीटी हो चुकी है, आप इसे चेक कर लीजिए, नहीं पका तो आप फिर से एक दो सीटी लगा लें। ये देखिए ये पूरी तरीके से सीज चुकी है। तो ये अब हम इसे साइड कर लेते हैं और यहाँ अब हम ते एक पैन में थोड़ा सा तेल गरम करेंगे ताकि इसे भून लें। आप चाहें तो इसे पहले से पीस के भी बना सकते हैं, लेकिन हम पहले यहाँ पे भून लेते हैं। तो यहाँ जाएगा तेल तेल गर्म होने के बाद थोड़ा सा हींग, ये डाइजेशन सिस्टम के लिए काफ़ी अच्छा होता है। अब जाएगा जीरा और थोड़ा सा राई और इन सारी चीज़ों को ये करने गर्म होने के बाद अब जाएगा बारीक कटा हुआ छोटा छोटा एकदम प्याज ताकि इससे चना दाल का जो पूड़ी है ना उसका टेस्ट और अच्छा हो जाए। तो ये हल्का ब्राउन होने तक हम पकाएँगे। अब हम मिर्ची, लहसुन और अदरक तीनों का हम मैंने पेस्ट बना के बहुत पहले से रखा है, वो ये ब्राउन हो जाने के बाद अब हम इसे भी ऐड कर देंगे। ये देखिए अब हम इसे ऐड करने के बाद इसे भी हमें दो मिनट तक भून लेना है ताकि ये जो मसाला है ये अच्छे से भुना जाए और जले नहीं बिल्कुल भी। और अब हम यहाँ कुछ मसाले ऐड करेंगे, जैसे स्वाद अनुसार नमक, एक टीस्पून के करीब रेड मिर्ची का पाउडर, ताकि इससे अच्छा रेड मिर्ची से काफ़ी अच्छा टेस्ट आए, और गरम मसाला और थोड़ा सा ब्लैक पेपर का पाउडर और हल्दी का पाउडर। हल्दी का पाउडर हमें ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि आपको याद होगा पहले भी मैंने डाला था। अब जाएगा सब्जी मसाला और अब हम इसे अच्छे से लगातार एक मिनट तक फिर से पका लेते हैं। गैस का आँच हमें एकदम मीडियम रखना है ताकि ये जलने नहीं चाहिए और आपका मसाला अच्छे से फ्राई भी हो जाए। ये देखिए, और अब इसे फ्राई होने के बाद चना दाल जो मैंने उबाल के रखा था, यानी तीन से चार सीटी लगा के रखा था, वो भी हम इसमें ऐड कर देते हैं। इसका पानी हमें नहीं डालना है एकदम। और अब हम इसे डालने के बाद इसे भी हम लगातार चलाते रहेंगे। चना दाल की पूड़ी ना एक खासकर लोग ज़्यादातर लोग ठंड के दिनों में खाना काफ़ी पसंद करते हैं, या तो फिर डिनर के टाइम पे। इस चना इसके साथ टमाटर की चटनी हो या टमाटर आलू की सब्जी हो, इसे खाने का अपना ही एक मज़ा होता है। और अब ये चना दाल भुनने के बाद मैं इसे अच्छे से मेस कर लेती हूँ, ताकि अगर आप मेस नहीं करोगे ना तो आ, आटे में अच्छे से स्टफ्ड नहीं होगा, पूड़ी में अच्छे से ये भराएगा नहीं। तो ये हम यहाँ देखिए, ये मेरी चना दाल अच्छे से मेसी हो गई है तो अब हम इसे बारीक कटा हुआ धनिया ऐड कर देते हैं। बारीक कटा हुआ धनिया से ना काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है धनिया का। तो अब हम इसे हल्का ये चलाते रहेंगे और इधर हम साइड कर लेते हैं। अब यहाँ आटा गूँथ लेते हैं। यहाँ दो कप के करीब मैंने आटा लिया और एक टीस्पून के करीब यहाँ नमक ऐड कर दिया। और यहाँ मैंने सुबह पनीर फाड़ा था, मतलब छेना फाड़ा था दूध का, तो उसका पानी बचा हुआ था। तो हम इस पानी को कभी फेंकते नहीं हैं, क्योंकि इस ये पानी ना डाइजेशन सिस्टम के लिए काफ़ी अच्छा होता है। तो हम मैं हमेशा इसका आटा गूँथ लेती हूँ इस पानी से। तो यहाँ पे हम थोड़ा थोड़ा हम पानी डाल के यहाँ आटा इसका गूँथ लिए। और ये देखिए, और अब हम दो मिनट इसे अच्छे से ढक के रख देते हैं दस मिनट के लिए, ताकि ये अच्छा से फूल जाए। और अब ये देखिए, अब हम इसे इसका इसको फिर से हम मिला लेते हैं और अब हम इसका बनाएंगे लोया। अब हम इसमें चना दाल को स्टफ़ करेंगे। तो छोटी छोटी आप लोइया लेते जाइए और इसके भरते जाइए। और अब हम भरने के बाद इसे आप गोल गोल अच्छे से करते जाइए और भरने के बाद आप इसे बेल भी सकते हैं। और साइड में ना तेल गरम करने के लिए भी मैंने यहाँ चढ़ा दिया है, क्योंकि जब तक हम इसमें स्टफिंग करेंगे तब तक मेरी तेल भी गर्म हो जाएगी। तो ये देखिए, इस तरीके से आपको स्टफ करना है, चारों तरफ से गोल करते जाना है। और यहाँ देखिए, ये चना दाल के स्टफिंग को जो मैंने बना के रखा था वो तो मैं ठंडी भी हो गई है। तब तक ठंडी होने के बाद ही ना आपका पूड़ी में अच्छे से स्टफ होगा। तो अब हम इसे भी भर लेते हैं। ये देखिए, इसके साथ ना आप टमाटर की चटनी ज़रूर बनाएं चना दाल की पूड़ी के साथ, क्योंकि ऐसे खाने में बहुत ही मज़ा आता है। और इसके साथ अगर टमाटर की चटनी हो या तो अचार वगैरह भी हो तो भी इसका मज़ा बहुत आता है। आप आपके घर में कोई गेस्ट आए हों, कोई फैमिली मेम्बर हो, तो इसे खाने में बहुत ही मज़ा आता है। और जितनी भी जो ऊपर में है वो धीरे धीरे करके निकाल दीजिए। और इस तरीके से देखिए मैंने सारी लोइयाँ तैयार कर ली है और अब हम इसे बेलते जाएंगे। इसे ज़्यादा दबा के नहीं बेलना है, एकदम हल्के हाथों से बेलना है। अगर आप ज़्यादा दबा के बेलोगे तो सारे पूड़ी निकल जाएगी। और अब हम गैस का आंच एकदम मीडियम रखेंगे ताकि पूड़ी अच्छे से पक जाए आपका। अगर आप ज़्यादा हाई फ्लेम में रखेंगे तो पूड़ी आपकी जल जाएगी और फूलेगी नहीं। और अगर लो फ्लेम में रखेंगे ये काफ़ी अच्छे से पकेगी। ये देखिए दोनों ओर से अब पूड़ी को सेक लीजिए और इसे निकाल लीजिए। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। ये देखिए, और इसके साथ हम मैंने चटनी यहाँ बनाया है तो ये भी हम सर्व कर लेते हैं। और thank you.